Good morning, unique education के ऑनलाइन सेंटर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने upsi का 50 क्वेश्चनों का हिंदी का प्रैक्टिस सेट हल किया था। इस वीडियो में हम, पिछला वीडियो जो था वो पहला वीडियो था, ये दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में हम संविधान, मूल विधि और सामान्य ज्ञान के 50 क्वेश्चन हल करेंगे। अगर आप यूपीपी और upsi की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभदायक होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर टेस्ट शुरू करते हैं, देखिए आप कितना सही कर लेते हैं। अगर आप 33 या 35 के बीच में सही कर रहे हैं, 33 से 35 के बीच में सही कर रहे हैं तो आपकी स्थिति अच्छी मानी जाएगी। और कोशिश करिए कि इससे ज़्यादा सही करने का, क्योंकि जब आप si का फॉर्म डाले हो तो वहाँ लिखा है कि कम से कम आपका 50% मतलब कि 50 क्वेश्चन है तो कम से कम आपका 25 सही होना चाहिए। लेकिन इससे ज़्यादा की आपकी तैयारी पहले से होनी चाहिए, तभी आप पेपर में 25 से ज़्यादा सही कर पाएंगे। इससे कम तैयार होगा, इससे कम सही करेंगे तो आप बाहर कर दिए जाएंगे। तो चलिए फिर टेस्ट लगाते हैं। पहला क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, श्रीलंका के उत्तरी भाग पर किस शासक ने विजय प्राप्त की थी? राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, परांतक प्रथम, आदित्य प्रथम। सोचें, आप आंसर सोचें, फिर हम आंसर बताएंगे। आप आंसर मैच कराइए, देखिए कितना सही होता है आपका। चलिए शुरू बताते हैं हम आपको आंसर। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, राजराज प्रथम। श्रीलंका के उत्तरी भाग में दरअसल ये जो राजराज प्रथम है ये चोल वंश के हैं और परांतक द्वितीय के पुत्र हैं और शैव धर्म के अनुयायी हैं। और चोल वंश जो था मुख्यतः ये तमिलनाडु में था। आप पढ़े होंगे कोरोमंडल तट तमिलनाडु में है, ये वाला तट जो तम-, भारत का दक्षिणी भाग है तमिलनाडु। आप देखो ऐसे केरल मिलेगा, इधर का तमिलनाडु है। तो क-, तमिलनाडु का जो तट होता है उसे को-, कोरोमंडल तट कहते हैं। दरअसल वहाँ पर चोल शासक थे और उसे चोल मंडल बोला जाता था, उन्हीं के नाम पे उसे कोरोमंडल रखा गया है। तो वहाँ का जो शासक था राजराज प्रथम, उसी ने श्रीलंका के, दरअसल तमिलनाडु के जस्ट नीचे ही तो श्रीलंका है, आप जानते होंगे, मैप भी देखे होंगे, तो उसने वहाँ पर आक्रमण किया था, उसके उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त किया था। आप यहाँ पर देखें, श्रीलंका के उत्तरी भाग पर राजराज प्रथम ने विजय प्राप्त की थी। राजराज प्रथम नौ सौ पचासी से एक हज़ार चौदह परा ईस्वी तक परांतक द्वितीय का यह पुत्र था और उसका उत्तराधिकारी था। परांतक द्वितीय के बाद यह चोल वंश का सिंहासन पर बैठा था। राजराज प्रथम ने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर आक्रमण किया और उसने अपना अधिकार बनाए और उसके बाद अपना साम्राज्य भी वहाँ पर बढ़ाया था। तो इसको आप याद रखिएगा, वहाँ पर चोल मंडलम भी नाम दिया था जब वहाँ पर उसने अधिकार किया था, तो आप इसको याद रखिएगा। और एक चीज़ ये जानते रहिएगा कि यह शैव धर्म का अनुयायी था और इसने, ये देखिए आप कि राजराज प्रथम ने यहाँ पर देखो शिवपाद शेखर की उपाधि धारण की थी और यह शैव धर्म का भी अनुयायी था, इसको आप जानते रहिएगा। लेकिन एक चीज़ जानते रहिएगा, इसने जो सिक्के चलवाए थे उसमें कृष्ण और मुरलीधर और विष्णु के चिन्ह जैसे निशान थे इसके सिक्कों पर। तो दोनों चीज़ ध्यान रखिएगा कि सिक्कों पर विष्णु के चिन्ह और मूर्तियों के चित्र बने थे और ये मुख्य रूप से शैव धर्म का अनुयायी था। इन्होंने शिव के कई मंदिर भी बनवाए थे, तो याद रखिएगा राजराज प्रथम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन अच्छा है कि दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए थे? मतलब कि लगभग लगातार सिक्के जारी किया था, नियमित तरीके से सिक्के जारी किए थे। इसके पहले के शासक क्या होते थे कि कुछ दिन सिक्के जारी करवाते थे, उसके बाद बंद कर देते थे। तो दिल्ली का वो प्रथम सुल्तान कौन था जो नियमित सिक्के जारी किए थे? नसीरुद्दीन महमूद, इल्तुतमिश, आराम शाह, बलबन। सोचें कौन सा था वो। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, इल्तुतमिश ने नियमित सिक्के जारी किए थे। आप यहाँ पर देखें, इल्तुतमिश ने दिल्ली सल्तनत का, इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का गुलाम वंश का प्रथम शासक था, गुलाम वंश का प्रमुख शासक, सॉरी प्रमुख शासक था जिसने नियमित सिक्के जारी किए थे। जबकि गुलाम वंश का संस्थापना किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था 1206 ईस्वी में। आप पढ़े होंगे इसको। इल्तुतमिश ने कुछ और महत्वपूर्ण कार्य किए थे। इल्तुतमिश ने अपने साम्राज्य में दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया। ध्यान रखिएगा, दिल्ली को पहली बार राजधानी इल्तुतमिश ने ही बनाया था। और इल्तुतमिश का पूरा नाम था शमसुद्दीन इल्तुतमिश और इसने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे। ये भी याद रखिएगा, जब आप पढ़ते होंगे सल्तनत काल तो ये सब महत्वपूर्ण चीज़ों में लिखा होगा, ध्यान रखिएगा। और इसने दो महत्वपूर्ण सिक्के चलाए थे, चांदी का टका और तांबे का जीतल, ध्यान रखिएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, एक ये और एक ये शुद्ध अरबी के सिक्के चलाए थे इसने। तो कई चीज़ें महत्वपूर्ण है और इसने अपनी राजधानी दिल्ली बनाया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों को। तो यहाँ पर, यहाँ पर आपको आपका आंसर मिल गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखें, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन है, तलीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तेरह, तेईस जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह सौ पैंसठ, तेईस जनवरी पंद्रह सौ छियासठ, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचपन, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ छप्पन, सॉरी पंद्रह सौ छप्पन। सोचें, तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? बहुत ही मशहूर युद्ध है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, बहुत बार पूछा गया है और आप इसको पढ़े भी होंगे कई बार। चलिए मैं तो बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ को तालीकोटा का युद्ध हुआ था। आप यहाँ पर देखें, तालीकोटा का युद्ध तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ को ईस्वी में विजयनगर और दक्षिण के सल्तनत अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा और बीदर के बीच लड़ा गया था। इसमें विजयनगर साम्राज्य की पराजय हुई और इसे बन्नी हट्टी, ये नाम भी याद रखिएगा, तालीकोटा या फिर बन्नी हट्टी इसी को बोलते हैं। दोनों युद्धों का नाम एक ही, मतलब दोनों एक ही युद्ध के नाम है। तालीकोटा कभी लिख कर आता है, कभी बन्नी हट्टी भी लिख कर आता है। तो ये पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, आपको सन पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और इसमें विजयनगर साम्राज्य की जो कि दक्षिण में था, इसकी हार होती है। तो कई फैक्ट अन्य भी आपसे कंप्लीट हो जाएंगे, थोड़ा ध्यान से पढ़ लेंगे तो आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कई फैक्ट कंप्लीट हो जाएंगे यहाँ से। तो आपको आपका आंसर मिल गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, बंदा बहादुर का मूल नाम क्या था? महेश दास, लच्छन दास, द्वारका दास, लक्ष्मण देव। सोचें, चलिए मैं आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, लक्ष्मण देव। दरअसल गुरु गोविंद सिंह जो कि सिख धर्म के अंतिम गुरु थे, उनका एक शिष्य था, उसका नाम था लक्ष्मण देव, वो जो कि वो जम्मू कश्मीर से संबंधित था। यहाँ पर देखें आप, बंदा बहादुर प्रसिद्ध सिख सैनिक और राजनीतिक नेता था। भारत में मुगल शासकों के खिलाफ युद्ध लड़ने वाले पहले सिख सैन्य में सैन्य प्रमुख थे। उन्होंने सिखों के राज्य का अस्थायी विस्तार किया। इनके बचपन का नाम, मूल नाम लक्ष्मण था, लक्ष्मण देव था और 1670 में ये कश्मीर में राजौरी क्षेत्र में राजपूत परिवार में इनका जन्म हुआ था। मतलब ये कश्मीर के थे और ये यहाँ पर आए, पंजाब में आए और गुरु गोबिंद सिंह से मिले, उन्हें अपना बंदा बताया कि हम आज से आपके बंदे हैं और आपकी सेवा करेंगे। और उनके बाद ही इन्होंने सिख धर्म को आगे बढ़ाया। हालांकि गुरु का पद का समाप्ति उसी समय से हो गया था, लेकिन ये एक राजनेता के रूप में आगे बढ़े, मतलब कि वहाँ के सेना को आगे बढ़ाया। कभी आप बंदा बहादुर की जीवनी पढ़ें, काफ़ी मोटिवेशनल है, बहुत जानकारी मिलती है। यहाँ पर आपको आंसर मिल गया होगा, इनका बचपन का नाम लक्ष्मण देव था, ये कश्मीर से संबंधित थे, ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? लुई चौदहवें के शासनकाल में, तेरहवें के शासनकाल में, पंद्रहवें के शासनकाल में, सोलहवें के शासनकाल में। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सोचें और बताएं आंसर क्या होगा। चलिए हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना लुई चौदहवें के शासनकाल में हुआ था। लुई चौदहवां वहाँ का राजा था फ्रांस का। उसी के समय में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है, जो कि भारत में आकर व्यापार करती है। ध्यान दीजिएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी की बात नहीं हो रही, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो ब्रिटेन की थी। फ्रांस और ब्रिटेन पास पास पड़ोसी देश हैं, दोनों यूरोप में हैं, लेकिन ये ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो, नहीं हो रही है, ये फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो रही है। तो ऑप्शन ए सही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें आप, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में आपराधिक षड्यंत्र को परिभाषित किया गया है? हमने कहा था मूलविधि भी है, तो थोड़ा ध्यान से देखिए, कुछ जानकारी यहीं से आपको हो जाएगी। ऑप्शन ए है धारा 120 का, ऑप्शन बी है धारा 121, ऑप्शन सी है धारा एक सौ चौवन, ऑप्शन डी है धारा एक सौ उनसठ। सोचिए कि इसमें आपराधिक षड्यंत्र को परिभाषित किया गया है। कम से कम एक दो क्वेश्चन जरूर आ जाते हैं मूल विधि से, धाराओं से। पिछली बार एक क्वेश्चन आया था, तो ध्यान रखिएगा।
चलिए हम आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन पहला सही है, धारा 120 क में भारतीय दंड संहिता मतलब आईपीसी इंडियन पिनल कोड के धारा 120 क में आपराधिक षड्यंत्र को परिभाषित किया गया है। आप यहाँ पर देखें, आईपीसी की धारा 120 का में आपराधिक षड्यंत्र की परिभाषा की गई है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति कोई अवैध कार्य अथवा कोई ऐसा कार्य जो अवैध नहीं है अवैध साधनों द्वारा करने या करवाने में सहमत होते हैं तो ऐसी सहमत आपराधिक षड्यंत्र कहलाती है। परंतु किसी अपराध को करने के सिवाय कोई सहमत आपराधिक षड्यंत्र तब तक न होगी जब तक कि सहमत के अलावा कोई कार्य उसके अनुसरण में ना किया गया हो। मतलब आप समझ सकते हो कि उसने जैसे कि आपने सहमत कर ली कि हम ये काम करेंगे, ये गलत काम करेंगे, लेकिन आपने जब तक किया नहीं तब तक आप उसके उस धारा के या फिर उस अपराध के शिकार नहीं माने जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, इसका उल्लेख धारा 120 इंडियन पिनल कोड के धारा 120 का में किया गया है, तो आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, मूलविधि से क्वेश्चन ये भी है, निम्नलिखित में से सत्य कथन चुनिए, मतलब कह रहा है इनमें से कौन सा सही है उसे सही चुनिए। संज्ञेय अपराध से ऐसा अपराध अभिप्रेत है जिसमें पुलिस अधिकारी बिना वारंट के गिरफ्तारी कर सकता है। दूसरा, उच्च न्यायालय से अभिप्रेत है कि किसी राज्य के संबंध में उच्च न्यायालय उस राज्य का उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय से अभिप्रेत है कि किसी राज्य के संबंध में उस राज्य का उच्च न्यायालय। तीसरा ऑप्शन है दोनों, चौथा ऑप्शन है केवल एक। कह रहा है कौन सा सही है? यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, दोनों सही हैं। संज्ञेय अपराध से ऐसा मतलब ऐसा अभिप्राय है, अभिप्रेत मतलब अभिप्राय है कि जिसमें पुलिस अधिकारी बिना वारंट गिरफ्तारी कर सकता है, मतलब अगर उसे लगे कि इससे अपराध हो किया जा सकता है, जैसे बॉर्डर एरिया में ऐसे गिरफ्तारियां होती हैं जिससे डर रहता है कि बॉर्डर एरिया में कोई अशांति उत्पन्न हो सकती है तो पुलिस गिरफ्तार कर सकती है। दूसरा, उच्च न्यायालय का मतलब ही होता है किसी राज्य का जो न्यायालय होता है वही उसको उच्च न्यायालय बोलते हैं। दोनों सही हैं तो ऑप्शन सी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ध्यान देखें, आईपीसी की धारा 320 में गहरी चोट ग्रीवियस हर्ट में के में कितने प्रकार के चोटों को सम्मिलित किया गया है? ये भी मूलविधि से क्वेश्चन है, इसी बहाने आपकी मूलविधि भी थोड़ी सी तैयार हो जाएगी। पाँच छः सात आठ, सोचें। चलिए मैं से बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, आठ प्रकार के चोट का उल्लेख किया गया है। थोड़ा एक सरसरी नज़र में आप देख लीजिए, धारा 320 की ओर में घोर उपहत गहरी चोट के आठ किस्मों का बताया गया है। पहला पुंसत्वहरण, दूसरा दोनों में से दूसरा दोनों में से किसी नेत्र की दृष्टि का अस्थायी विच्छेदन मतलब आंख में चोट, तीसरा किसी कान के श्रवण शक्ति का ह्रास, चौथा किसी अंग का जोड़ विच्छेद मतलब कि टूट गया हो, किसी अंग का जोड़ शक्तियों का नाश मतलब एकदम टूट गया हो, और छठा सिर या चेहरे का अस्थायी विद्रुपीकरण मतलब कि सिर या चेहरे पर चोट पहुंचाई गई हो, सातवां अस्थि या दांत का भंग मतलब दांत तोड़ देना उखाड़ देना, नौवां किसी उपहत को जो जीवन को मतलब कोई ऐसा कार्य जो जीवन को संकट में डाले, तो इस, इस प्रकार के जिस कारण व्यक्ति घायल हो, तो इस प्रकार के जो आठ चीज़ें हैं इनको शामिल किया गया है, तो आप इनको ध्यान रखिएगा। इस प्रकार आईपीसी की धारा 320 में आठ प्रकार की चोटों का वर्णन है। हाँ, आप उन चोटों की बार फिर से पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, किसी जाति को असूचित अनुसूचित जाति की श्रेणी में अनुसूचित करने का अधिकार किसे है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। संसद को, विधानसभा को, राष्ट्रपति को, सर्वोच्च न्यायालय को। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, सोचिए किसको है। चलिए आंसर बताते हैं आपको, आप सही किए होंगे, सरल क्वेश्चन है। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है। किसी भी जाति को अनुसूचित जाति घोषित करने का अधिकार राष्ट्रपति को है, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति जितने भी काम करता है सब मंत्रिपरिषद और प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। तो एक प्रकार से आप कह सकते हो कि मंत्रिपरिषद, एक प्रकार से आप कह सकते हो प्रधानमंत्री कहता, करता है, लेकिन प्रधानमंत्री नहीं कह सक करेगा क्योंकि यह अधिकार राष्ट्रपति को है। लेकिन एक चीज़ आप जानते रहिएगा हमेशा कि राष्ट्रपति जितने भी काम करता है उसमें से निन्यानवे परसेंट के आसपास के काम वो मंत्रिपरिषद के सलाह से ही करता है। कुछ मामलों में उसे स्वविवेक की शक्ति है, नहीं तो वो ढेर सारे काम राष्ट्रपति जो है मंत्रिपरिषद की सलाह से करता है। तो ये वाला काम भी मंत्रिपरिषद की सलाह से ही करेगा। तो एक प्रकार से आप कह सकते हो किसी जाति को अनुसूचित घोषित करने का अधिकार मंत्रिपरिषद में है। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखें, महिला की लज्जा, एक मिनट, महिला की लज्जा भंग करने संबंधी हमला दंडनीय है भारतीय दंड संहिता में, दंड प्रक्रिया संहिता में, भारतीय संविधान में, उपरोक्त में से कोई नहीं। सोचिए कौन सा सही है। चलिए आंसर बताते हैं हम आपको। हालांकि ये भी मूलविधि का क्वेश्चन है, मूलविधि थोड़ा तैयार रखिएगा आप। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, भारतीय दंड संहिता में। इसका वर्णन भारतीय दंड संहिता में है, धारा है तीन सौ चौवन। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन में इसका वर्णन किया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें। क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा हिडन हिमालयाज, हिमालयाज पर एक रिपोर्ट किस देश में जारी की गई थी? किस देश में जारी की गई थी? हिडन मतलब छुपा हुआ हिमालय के बारे में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने जारी किया था। यह रिपोर्ट किस देश में जारी की गई थी? बांग्लादेश, नेपाल, चीन, भूटान। सोचें। चलिए आंसर बताते हैं हम आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, इसको भूटान ने जारी किया था, ध्यान रखिएगा इसको। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संकेत एवं भाषा अनुसंधान केंद्र किस मंत्रालय के तहत कार्य करता है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय, सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय, कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय, गृह मंत्रालय। सोचिए किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है।
चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत भारतीय संकेत भाषा अनुसंधान केंद्र कार्य करता है, इसको आप याद रखिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सरल क्वेश्चन है, पीर पंजाल दर्रा कहाँ स्थित है? हिमाचल, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर। सोचिए। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, पीर पंजाल दर्रा जम्मू कश्मीर में है। बहुत सरल क्वेश्चन है, गलत नहीं हुआ होगा आपसे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, मानव त्वचा में उपस्थित ताप संसूचक संवेदी होते हैं 780 एम एम तरंग दैर्ध्य के, 600 से 780 तरंग दैर्ध्य मान के लिए, 400 से 600 तरंग दैर्ध्य मान के लिए, 400 से अधिक तरंग दैर्ध्य मान के लिए। सोचें, मानव त्वचा में उपस्थित ताप संसूचक संवेदी कितने के, उनका तरंग दैर्ध्य मान, मतलब तरंग दैर्ध्य क्या, किरणों की लंबाई का मात्रक है, कितनी लंबी लंबी होकर किरणें चलती हैं, तो कौन सा तरंग दैर्ध्य है आपको सोचना है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, 780 तरंग दैर्ध्य मान के लिए संसूचक संवेदी होता है, याद रखिएगा इसको। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी अमेरिका के तट से गुजरने वाली ठंडी जल महासागरीय धारा का नाम क्या है? कुरोसियो की धारा, गल्फ स्ट्रीम की धारा, लेब्राडोर की धारा, फाकलैंड की जलधारा। सोचिए, थोड़ा तेज हल करते हैं, नहीं तो टाइम बहुत लंबा हो जाएगा। चलिए हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, लैब्राडोर की जलधारा जो है वो एक ठंडी जलधारा है जो कि उत्तरी अमेरिका के तट से गुजरती है। आप जलधारा जब महासागर पढ़ेंगे तो वहाँ आप जरूर पढ़े होंगे, गर्म और ठंडी जलधारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये काफ़ी मशहूर क्वेश्चन है। पृथ्वी पर सबसे गहरा गर्त कौन सा है? कुरिल खाई, मरियाना खाई, टोंगा कार्मेट खाई, कार्मोडक खाई, वेंडले अधोहिनी खाई। सोचें। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, मेरियाना गर्त आप सुने होंगे फिलीपींस के पास प्रशांत महासागर में है, जो कि विश्व की सबसे विश्व का सबसे गहरा गर्त है, ध्यान रखिएगा। ऐसे ही प्रशांत महासागर में जैसे सबसे गहरा गर्त मेरियाना गर्त है, वैसे ही अटलांटिक महासागर में प्यूर्टो रिको गर्त है और वैसे ही हिंद महासागर में सुंडा गर्त है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखें, मूलविधि का क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। उत्तर प्रदेश, एक मिनट, उत्तर प्रदेश के अधीनस्थ श्रेणी के पुलिस अधिकारियों की नियमावली, दंड एवं अपील नियमावली उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार लघु शक्तियाँ माइनर पनिशमेंट क्या है? प्रोन्नति को रोकना, एक मास के वेतन से अधिक आर्थिक दंड, वेतन वृद्धि को रोकना, उपयुक्त सभी। सोचिए।
अगर आप पुलिस कानून पढ़े होंगे तो इस जनरली चीज़ें जानते होंगे। मूल विधि का क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, सभी सही हैं। ध्यान रखिएगा कि उत्तर प्रदेश पुलिस अधिकारियों को ये अधिकार है कि वो प्रोन्नत मतलब आपके प्रमोशन को रोक देंगे, आपके वेतन में कटौती कर देंगे, आपके वेतन की वृद्धि को रोक देंगे, इतना अधिकार उनको रहता है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी सही है। जनरली आप पुलिस अधिनियम पढ़े होंगे, नहीं तो अगर आप मूल विधि जब पढ़ेंगे तो वहाँ पढ़ेंगे, क्योंकि मूल विधि से क्वेश्चन आते हैं तो आपको मूल विधि को थोड़ा ध्यान से पढ़ना होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सुंडा जलडमरू मध्य किनके बीच स्थित है? अभी थोड़ा सा इसका नाम भी लिए थे हम। सुमात्रा एवं बोर्नियो, जावा एवं बोर्नियो, जावा एवं सुमात्रा, सुलावेसी एवं जावा। सोचें, अगर आप जियोग्राफी पढ़े होंगे अच्छे से तो गड़बड़ नहीं होगा। चलिए मैं बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, जावा तथा सुमात्रा ये दोनों ही जो हैं दरअसल इंडोनेशिया द्वीप समूह है। वहाँ बहुत सारे द्वीप हैं, उनमें से सुमात्रा द्वीप है, बोर्नियो द्वीप है, जावा द्वीप है और सुलावेसी द्वीप है। तो उसी में जो सुंडा जो जलडमरू मध्य जो सुंडा गर्त है वो है जावा एवं सुमात्रा के बीच में। तो ऑप्शन सी सही है। आशा करते हैं आपका भी सही हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखें। एटम बम का आविष्कार किसने किया था? Atom Oslo, Graham Bell, Otto Hahn, इनमें से कोई नहीं। जनरली क्वेश्चन बहुत सरल क्वेश्चन है, आप पढ़े होंगे कई बार। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, ऑटो हान ने एटम बम का खोज किया था, आविष्कार किया था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। काफ़ी सरल क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा तेज हल कर रहे हैं ताकि सभी क्वेश्चन तक पहुंचा जा सके। प्रशीतन के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? फ्रेयान, क्लोरीन, फास्फीन, इनमें से कोई नहीं। किसका प्रयोग किया जाता है प्रशीतन के रूप में, किसका प्रयोग किया जाता है? चलिए हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, फ्रेयान। आप जब भी पढ़ते होंगे फ्रिज की कार्य करने की इकाई फ्रेयान है, फ्रिज में ठंडा होने की जो प्रणाली है वो फ्रेयान पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन ए सही है, ध्यान रखिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, अवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते बाईस, छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते ये तेईस लिखा गया है, ध्यान दीजिएगा ये बाईस है इसमें। और तीसरा है छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते चौबीस, और चौथा है छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते पच्चीस। सोचिए कौन सा सही है? ये बाईस है, ये तेईस है, ये चौबीस है, ये पच्चीस है। आप अवोगाद्रो संख्या पढ़े होंगे कई बार, सोचिए कौन सा सही है यहाँ पर। चलिए हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते तेईस अवोगाद्रो संख्या का मान होता है। अर्थात एक मोल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, परमाणु सॉरी परमाणुओं की संख्या कितनी होती है, छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते तेईस। इसको आप याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। काफ़ी सरल क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। जालयुक्त पैर किसमें होते हैं? जल में तैरने वाले पक्षी में, जल तथा भूमि दोनों पर, ए और बी दोनों सही है, इनमें से कोई नहीं सही है।
चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। जल तथा जल में तैरने वाले पक्षियों में, जैसे आप बतख देखते हो जल में तैरता है तो उसके पैर में जाल, उसका पैर ऐसे मान लो है, ऐसे पैर है ये, अगर उसका पैर ऐसे है तो इसमें यहाँ पर चमड़े द्वारा ये सिला रहता है, खाली नहीं। हम लोग की उंगलियाँ एक खाली रहती हैं, बीच में गैप रहता है, लेकिन उनका खाली नहीं रहता, चमड़े से बंधा रहता है ताकि वो तैर सकें अच्छे से। ध्यान रखिएगा इसको। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष। सोचें, बहुत सरल क्वेश्चन है ये। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, लोकसभा अध्यक्ष। दरअसल संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत संयुक्त बैठक, संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था है अनुच्छेद 108 के तहत, लेकिन बुलाने का काम कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। लेकिन जब दोनों सदन की बैठक होती है, मतलब बुलाता तो राष्ट्रपति है, जब किसी विषय पर गतिरोध होता है दोनों सदन को साथ में बैठाया जाता है, लोकसभा और राज्यसभा को। बुलाने का काम कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, लेकिन उस बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष ही करेगा, इसको आप याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन सरल है, ध्यान दीजिएगा। नगरीकरण एवं औद्योगिकरण किसके लिए हानिकारक है? संतुलित विकास के लिए, पर्यावरण एवं परिस्थितिकी के लिए, जैव विविधता के लिए, उपयुक्त सभी। सोचें। चलिए ऐसे बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, सभी के लिए। संतुलित विकास के लिए, मतलब आप नगरीकरण करेंगे तो अच्छे से विकास नहीं कर पाएंगे क्योंकि गांव वाले पीछे रह जाएंगे। पर्यावरण, अगर आप गांव को तबाह करके शहर में तब्दील करेंगे तो अर्थात आप वनों की कटाई करोगे तो पर्यावरण परिस्थिति को भी प्रॉब्लम होगी, जैव विविधता को प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें, गड़बड़ नहीं होना चाहिए, काफ़ी सरल क्वेश्चन है। रेड डाटा बुक किससे संबंधित है? जैव विविधता के बारे में, विलुप्त के संकट से ग्रस्त जीवों के बारे में, वृक्षारोपण से, तस्कर द्वारा वन्य प्राणियों के अवैध शिकार से। सोचें। चलिए ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। दरअसल एक संस्था है आई you C N, ये क्या करती है, जो प्राणी विलुप्त, जो जीव विलुप्त हो रहे हैं, जो संकट में हैं, उनको अपने रेड डाटा बुक में उनके नाम को दिखाती है। तो रेड डाटा बुक का काम ही यही होता है विलुप्त या संकट के से ग्रस्त जीवों को बारे में दुनिया को जागरूक करना। तो ऑप्शन बी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, सामान्यतः उपयोग होने वाले किस ईंधन का ऊष्मीय मान सर्वाधिक होता है? सीएनजी का, डीजल का, एलपीजी का, पेट्रोल का। सोचें। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, एलपीजी, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, जो आपके यहाँ सिलेंडर में आता है एलपीजी गैस, ये इसका जो है ऊष्मीय ईंधन मान सर्वाधिक होता है, ध्यान रखिएगा।
यहाँ पर ऑप्शन सी सही था, लेकिन ये जो संपीड़ित प्राकृतिक गैस है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस है, इसको सिलेंडरों में भरा जाता है और ये द्रवित पेट्रोलियम गैस है, इसका उष्मीय मान इससे भी ज़्यादा होता है, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें, कर नीति को किस कोषीय भाग, किस कोषी का भाग कहा जाता है? कर कोषी का, राजकोषी का, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। सोचें, ये अर्थव्यवस्था का क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, तीसरा सही है, ए और बी दोनों सही हैं। कर कोष, किस कोषी का भाग कहा जाता है करनीति को? तो कर कोषी और राजकोषी दोनों का कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? Rome, Geneva, Rome, Geneva, England, Bharat. चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही, इटली के रोम में है खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय, ध्यान रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है ये। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूल विधि का क्वेश्चन है ये। किशोर न्याय बालकों की देख रेख और संरक्षण अधिनियम 2000 के अधीन देख रेख और संरक्षण की आवश्यकता वाले किसी बालक को निम्न में से किसके द्वारा बालक कल्याण समिति के समक्ष पेश किया जाएगा? कोई पुलिस अधिकारी, कोई लोक सेवक, कोई सामाजिक कार्यकर्ता या लोका लोकात्मा से अभिभूत कोई नागरिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। सोचिए कौन सा आंसर सही हो सकता है। अगर मूल विधि आप पढ़े होंगे जरूर सही होगा ये। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, कोई भी पुलिस अधिकारी पेश कर सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, रस्ट किस फसल का रोग है? धान, मूंगफली, आलू, गेहूं। सोचें रस्ट किस फसल का रोग है। चलिए आपको बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। रस्ट जो है गेहूं के फसल का रोग है, जबकि मूंगफली में जो रोग लगता है उसे टिक्का रोग बोलते हैं, टिक्का। और धान में ब्लास्ट रोग रोग लगता है, आलू में अंगमारी रोग लगता है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही था, रस्ट रोग जो है गेहूं में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? Troposphere, mesosphere, ionosphere, stratosphere. चलिए ऐसे बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। स्ट्रेटोस्फीयर मतलब समताप मंडल में ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। कुछ चीज़ें यहाँ जानते रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जैसे पृथ्वी की परत, पृथ्वी है, यहाँ पर क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, उसके बाद आयन मंडल, उसके बाद बाह्य मंडल। तो जो ये समताप मंडल है और जो ये मध्य मंडल है, ये मध्य मंडल है या समताप मंडल है, तो समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच में ही ओजोन मंडल फैला हुआ है, ओजोन परत। तो मुख्य रूप से ये समताप मंडल में है, उसके बाद मध्य मंडल में भी है। तो कभी-कभी अगर दो परत से क्वेश्चन दे तो आपको दोनों परत को टिक करना होगा, लेकिन यहाँ एक ही परत दिया है तो आपको यहाँ अंग्रेजी नाम दिया है, ध्यान रखिएगा जब आप कभी इसको पढ़िए तो अंग्रेजी और हिंदी नाम दोनों पढ़िए, क्योंकि कभी-कभी केवल अंग्रेजी नाम ही देता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही था। ये मिलता है आपको स्ट्रेटोस्फीयर में।
तो ऑप्शन डी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसी भारत रत्न नहीं मिला है, ध्यान रखिएगा नहीं पूछा है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को, सत्यजीत रे को, लता मंगेशकर को, राज कपूर को। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। राज कपूर को भारत रत्न नहीं मिला है। बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक है, इनको मिला हुआ है। सत्यजीत रे फिल्म निर्माण करता है, इनको मिला हुआ है। लता मंगेशकर गायिका गायिका है, इनको भी मिला हुआ है, लेकिन राज कपूर को नहीं मिला है। राज कपूर को महा शोमैन के नाम से भी जाना जाता है, फिल्म इंडस्ट्री के शोमैन के नाम से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें, मजदूर को किसके अंतर्गत राजा माना जाता है? समाजवाद, पूंजीवाद, साम्यवाद, मिश्रित अर्थव्यवस्था। सोचें किसके अंतर्गत मजदूर को, किस वाद के अंतर्गत मजदूर को राजा माना जाता है? चलिए ऐसे बताते हैं यहाँ पर। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, साम्यवाद के अंतर्गत मजदूर को राजा माना जाता है। डेफिनेशन यहाँ पर डिफाइन करने का मन तो कर रहा है, लेकिन टाइम बहुत कम है और काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आप केवल टेस्ट लगाकर देखिए आप कितना सही कर लेते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में डिफाइन कर दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्यम का सूचक है? भौतिक पूंजी, कार्यशील पूंजी, मानव पूंजी, स्थिर पूंजी। सोचिए। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, मानव पूंजी जो है वो उद्यम का सूचक है, ध्यान रखिएगा इसको। आइए क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। नई अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन का प्रावधान संविधान में कब किया गया, कहाँ पर किया गया है? जब लोकसभा अपने, पहला ऑप्शन है जब लोकसभा अपने उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित करे। दूसरा है जब राज्यसभा अपने उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित करे। तीसरा ऑप्शन है जब राष्ट्रपति शासन से अध्यादेश जारी करे। और चौथा ऑप्शन है जब राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को ऐसा करने की अनुमति दे। सोचिए कौन सा सही है। आप पढ़े होंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार ये पूछा जा चुका है। जैसे पहले आप सोच लें फिर हम बताते हैं। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है। दरअसल राज्यसभा को ये पावर है अनुच्छेद 312, 315 आप लोक सेवाओं के बारे में पढ़े होंगे, जैसे I S I P S जैसी सेवाएं अगर नहीं सृजित करनी है तो राज्यसभा को पावर है कि अपने उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों को दो तिहाई बहुमत से अगर संकल्प पारित कर दे तो एक नई सेवा बनाई जा सकती है। जिस जिस तरह से I S है, I P S है, I F S है, वैसे एक नई सेवा भी बनाई जा सकती है। क्वेश्चन ध्यान से देखें, राजनीतिक स्वतंत्रता में क्या निहित है? नागरिकों को आवागमन की स्वतंत्रता का अधिकार, नागरिकों को राज अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, नागरिकों को अपने धर्म का पालन का अधिकार, नागरिकों को राज्य के प्रशासन में भागीदारी का अधिकार। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, नागरिकों को अपने राज्य के प्रशासन में भागीदारी का अधिकार है राजनीतिक स्वतंत्रता के अंतर्गत। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, समाज में कुछ लोगों को उनकी जात के आधार पर विशेषाधिकार देना किसका उल्लंघन है? आर्थिक न्याय का, सामाजिक न्याय का, विधिक न्याय का, राजनीतिक न्याय का।
चलिए ऐसे बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, विधिक न्याय का। दरअसल विधि के ज़रिए सब समान होते हैं, अगर उसमें किसी को आप विशेष अधिकार दे रहे हैं तो विधिक न्याय का उल्लंघन होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव, पार्श्वनाथ, नेमिनाथ, महावीर। चलिए आंसर बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, पार्श्वनाथ। जबकि ऋषभदेव जैन धर्म के संस्थापक थे और महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे। तो याद रखिएगा यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, पार्श्वनाथ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। काफ़ी सरल क्वेश्चन है ये। प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन शिक्षा का केंद्र नहीं था? तक्षशिला, नालंदा, कौशाम्बी, विक्रमशिला। सोचिए। चलिए आंसर बताते हैं आप, ऑप्शन सी सही है, कौशाम्बी। तक्षशिला जो कि वर्तमान पाकिस्तान में है, केंद्र था शिक्षा का। नालंदा विश्वविद्यालय, तक्षशिला विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, धर्मपाल ने इसे बनवाया था, कुमारगुप्त ने इसे बनवाया था। तो ये सब चीज़ें याद रखिएगा। यहाँ पर ऑप्शन सी जो है ये शिक्षा का केंद्र नहीं था। अगला क्वेश्चन देखें, प्रसिद्ध बोरबान राजवंश किस पर शासन किया था? इंग्लैंड पर, ऑस्ट्रेलिया पर, फ्रांस पर, प्रसिया पर। चलिए ऐसे बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, फ्रांस पर इस उन्होंने शासन किया था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भाषा का संबंध ऑस्ट्रिया समूह से? मराठी, लद्दाखी, खासी, तमिल। चलिए ऐसे बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन दूसरा तीसरा सही है, खासी। खासी दरअसल मेघालय में बोली जाती है और यह वहाँ की जो खासी जनजातियाँ हैं, गारो खासी जयंतियाँ पहाड़ियाँ, उन्हीं पे गारो खासी जयंतियाँ जनजातियाँ भी रहती हैं। तो उन्हीं में खासी लोग जो हैं, ये भाषा जो है खासी भाषा जो बोली जाती है वो ऑस्ट्रिया समूह की मानी जाती है और इसमें बांग्ला के भी कुछ मिक्स हैं, बांग्ला भाषा के कुछ शब्द भी इसमें मिक्स हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जैवमंडल रिजर्व नहीं है? ग्रेट निकोबार, सुंदरबन, नंदा देवी, कच्छ की खाड़ी। चलिए ऐसे बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, कच्छ की खाड़ी कोई जैवमंडलीय रिजर्व नहीं है। ग्रेट निकोबार मतलब कि ये है अंडमान निकोबार में, सुंदरबन पश्चिम बंगाल में, नंदा देवी आपको उत्तराखंड मिल जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, प्रोटीनों में कौन सा परमाणु नहीं पाया जाता? प्रोटीनों में कौन सा परमाणु नहीं पाया जाता? Carbon, nitrogen, carbon, nitrogen, phosphorus, sulphur. यहाँ पर ऑप्शन, तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, सल्फर नहीं पाया जाता। इसके जगह पर डीएनए प्रोटीन पाया जाता है, कार्बन मिलता है, नाइट्रोजन मिलता है, सल्फर मिलता है, लेकिन फास्फोरस नहीं मिलता है, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें। क्वेश्चन है, अभी हाल ही में किस खिलाड़ी को मोहन बागान रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? वरुण शंकर भट्टाचार्य, बाईचुंग भूटिया, सैयद नईमुद्दीन, सुनील छेत्री।
चलिए आंसर बताते हैं आपको, वरुण शंकर भट्टाचार्य को मिला है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी मूलविधि का है। आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में निम्नलिखित में से किस निम्न धारा में से खाद्य तेलों के अधिग्रहण के विरुद्ध अपील किए जाने का प्रावधान है? धारा पाँच, धारा छः, धारा छः ख, धारा छः ग। सोचें किसमें है। चलिए आंसर बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, धारा छः ग में इसका वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, नाभिकीय क्रिया को किस दृष्टि से संतुलित किया जा सकता है? द्रव्यमान एवं आयतन, ऊर्जा एवं भार, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, द्रव्यमान एवं ऊर्जा। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, द्रव्यमान एवं ऊर्जा की दृष्टि से संतुलित किया जा सकता है, क्योंकि द्रव्यमान ही ऊर्जा में कन्वर्ट होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। फोटोग्राफिक प्लेट्स में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? बेरियम का, सिल्वर ब्रोमाइड का, सिल्वर नाइट्रेट का, सिल्वर क्लोराइड का। ये जनरल क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन है, कई बार आप सुने होंगे इसको। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग करते हैं फोटोग्राफी प्लेटों पर। अगला क्वेश्चन देखें, अस्थियों का नैदानिक फोटोग्राफ मतलब हड्डी की फोटोग्राफ लेने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? यूवी अल्ट्रावायलेट किरणें, आई आई I R किरणें, यक्स किरणें, अंतरिक्ष किरणें। चलिए आंसर बताते हैं। जनरली आप एक्सरे कराते होंगे बहुत बार हड्डियों में टूट फूट चेक करने के लिए, तो इस सिंपल सा क्वेश्चन था। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, घड़ी की कमानी कसे जाने पर क्या प्राप्त होती है? यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा। बहुत सरल क्वेश्चन है ये। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, स्थितिज ऊर्जा। घड़ी में जो चाबी भरी जाती है उससे क्या होता है कि ऊर्जा वहाँ स्थित हो जाती है और धीरे धीरे उस चाबी के द्वारा दी गई ऊर्जा से घड़ी चलती थी। जबकि जब चाबी वाली घड़ियाँ आती थी, अब तो सेल वाली घड़ियाँ आती हैं। तो यहाँ पर पचास क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आशा करते हैं आपके नंबर अच्छे आए होंगे। कितना नंबर है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप पढ़ते रहिए, बराबर टेस्ट अपलोड होता रहेगा। अगला टेस्ट पचास क्वेश्चन अपलोड होगा हिंदी का, तो बराबर टेस्ट देते रहेंगे तो आपका जीएस वाला पार्ट और मूलविधि वाला पार्ट भी मजबूत हो जाएगा, तो आप एसआई के पेपर में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे। तो आप पढ़ते रहिए और टेस्ट ज़रूर लगाते रहिए। अगर आप यूपीपी की तैयारी कर रहे हैं तब भी आप टेस्ट लगाइए। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टेस्ट में, तब तक आप पढ़ते रहें।